नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। पाकिस्तान जो कि वर्तमान में बहुत ही बुरे हालातों से जूझ रहा है, आर्थिक संकट इनके यहाँ पर इतना बुरा आया हुआ है कि पूरी दुनिया से भीख मांगकर भी इनका काम अभी तक नहीं चल पा रहा है। ऐसी स्थिति में खबर आई है कि अमेरिका के अंदर जो पाकिस्तानी दूतावास की बिल्डिंग उपस्थित है उसको जो है ये पाकिस्तान वाले बेचने वाले हैं और उसको खरीदने के लिए जो बोली लगाई गई है वो उसमें एक भारतीय शामिल है। चलिए ठीक है, भारतीय शामिल है, इसमें कोई दो राय नहीं है, भारतीय जो है पूरी दुनिया में अपनी पैठ बनाए हुए हैं और ख़रीद भी सकते हैं। लेकिन आश्चर्यजनक बात जो आपको अब लगेगी वो ये है कि एक ऐसा देश जिसको पाकिस्तान मानता ही नहीं है, मतलब पाकिस्तान ने उस देश को आज तक मान्यता ही नहीं है, नहीं दी है, जिसका नाम है इजराइल। इजराइल एक ऐसा देश है जिसको पाकिस्तान जो है मान्यता नहीं देता है, मानता ही नहीं है कि इस प्रकार का कोई देश इस दुनिया के अंदर मौजूद है। इजराइल के एक यहूदी कारोबारी ने सबसे ज़्यादा बोली लगाई है पाकिस्तान के दूतावास को खरीदने के लिए। हास्यास्पद बात तो ये है आज के सेशन की। बिल्कुल चर्चा करेंगे विस्तार पूर्वक पूरे मामले में क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। बने रहिए वीडियो के लास्ट तक और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब का बटन दबाकर औपचारिकताएं पूरी करना बिल्कुल ना भूलें। Islamabad gets three bids of Washington property, ये खबर अखबार है पाकिस्तान का जो कि खबरें प्रकाशित करता है पाकिस्तान के द्वारा ही। तो इसने बोला है कि इस्लामाबाद गेट्स थ्री बिड्स, मतलब पाकिस्तान को जो है थ्री बिड्स मिली हैं, बिड्स मतलब बोली मिली है, बोली लगाई है तीन लोगों ने। किस किस ने? एक तो भारतीय के द्वारा, एक इजराइल के नागरिक के द्वारा और एक बोली लगाई गई है पाकिस्तान के ही एजेंसी के द्वारा। तो तीन लोगों की जो बोली लगी है उसमें लिखा है फॉर वॉशिंगटन प्रॉपर्टी की, वॉशिंगटन के अंदर जो प्रॉपर्टी है इनकी उसके लिए बोली लगाई है। डॉन अखबार ये नहीं बता रहा है कि इनके इनका जो दूतावास मौजूद है, दूतावास की बिल्डिंग तक बेचने को ये मजबूर हो गए हैं। हालांकि इनके द्वारा कहा जा रहा है कि इनके पास एक नई बिल्डिंग आ गई है जिसकी वजह से ये बिल्डिंग इनके पास स्पेयर पड़ी हुई थी, इसी वजह से ये इसको बेच रहे हैं। वाशिंगटन की खबर देखें तो Pakistan has received three bids for building which once housed for the housed the defence section of the country's embassy in US capital. कि जो इनकी एम्बेसी हुआ करती थी अमेरिका के अंदर, उसके अंदर ये डिफेंस की जो सेक्शन था उसके लिए काम आती थी ये वाली बिल्डिंग, जिसको कि बेचने का इन्होंने किया है plan. Pak auctions embassy property in US remedy economic crisis की इकोनॉमिक क्राइसिस से उभरने के लिए जो इनके यहाँ आर्थिक संकट है उससे उभरने के लिए इन्होंने इस बिल्डिंग को बेचने का प्लान बनाया है। Indian groups among the bidders की जो बिडर्स हैं उनमें से एक इंडियन ग्रुप भी है। पाक पाकिस्तान के द्वारा जो लगाई गई है Indian bids for Pakistani embassy building in US, ये सारी रिपोर्ट्स के अंदर खबरें के माध्यम से प्रकाशित हुआ है। अब बात करते हैं, इनके द्वारा बताया जा रहा है कि ये बिल्डिंग जो है जर्जर अवस्था के अंदर पहुंच चुकी है। तो ये जो बिल्डिंग है आप देख पा रहे हैं, ये है बिल्डिंग जिसको कि इनके द्वारा बेचा जा रहा है। इस बिल्डिंग को देखकर आप शायद बोलेंगे कि ये बिल्डिंग जर्जर अवस्था में तो कहीं से नहीं लगती है, लेकिन फिर भी खैर ये लोग तो बोलेंगे ही ऐसा, क्योंकि पूरी दुनिया के सामने नहीं बता सकते कि इनके पास किस प्रकार के संकट हैं। Pakistan is reportedly selling the country's embassy in Washington and has received three bidders for the purchase. The highest bidden for the real estate is Jewish group की जो जूइश ग्रुप है मतलब एक यहूदी ग्रुप है, यहूदी लोग जो कि रहते हैं इसराइल के अंदर, जिस देश को पाकिस्तान मानता ही नहीं है, उस देश के द्वारा इसके लिए सबसे हाईएस्ट जो बिड है वो लगाई गई है। इस प्रकार की बातें आई हैं। Indian realtor bids US five million, पाँच मिलियन डॉलर का जो, पाँच मिलियन का जो बिड लगाई गई है वो लगाई गई है इंडियन रियल्टर, मतलब भारत का जो रियल्टर यानी कि जो प्रॉपर्टी के कारोबारी हैं उनके द्वारा Pakistan embassy building in Washington, Washington के अंदर जो पाकिस्तान की बिल्डिंग है उसको खरीदने के लिए डॉन की रिपोर्ट के मुताबिक पा-, पाकिस्तान ने वॉशिंगटन में स्थित अपनी एक बिल्डिंग को बेचने का फैसला किया है और इस प्रक्रिया में अभी तक तीन खरीदारों ने बोलियां लगाई हैं। इनमें एक यहूदी और एक भारतीय कंपनी शामिल है। डॉन के, डॉन ने वॉशिंगटन में पाकिस्तान डिप्लोमेटिक सूत्रों का हवाला देते हुए कहा कि एक यहूदी ग्रुप की तरफ से पाकिस्तानी बिल्डिंग को खरीदने के लिए अड़सठ लाख यानी कि छप्पन पॉइंट तीन तीन करोड़ की बोली लगाई गई है, जो अभी तक की सबसे ऊंची बोली है। ये यहूदी कंपनी पाकिस्तान में एक सिनेगोग बनाना चाहता है। सिनेगोग का मतलब है कि यहूदियों का एक पूजा स्थल। एक ऐसा देश जिसको ये मानते ही नहीं है, वो इस बिल्डिंग को खरीद कर एक अपना, अपने लिए एक मंदिर बनाना चाहता है। तो ये जो है हास्यास्पद बात हमें बिल्कुल दिखाई दी। सिनेगॉग यहूदियों को पूजा स्थल को कहते हैं, यानी पाकिस्तान बिल्डिंग में यहूदी ग्रुप एक मंदिर बनाना चाहता है और इसलिए उसने यह बोली लगाई है। इसके बाद की बात करते हैं तो भारतीय कंपनियों ने बोली लगाई है। पाकिस्तानी प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए दूसरी बोली एक भारतीय प्रॉपर्टी कारोबार, कारोबारी कंपनी है। सबसे ऊंची जो बोली लगाई गई है वो तो इजराइल वालों ने लगाई है, दूसरी जो बोली लगाई है वो लगाई है भारतीय ने, जिससे 50 लाख डॉलर यानी कि इकतालीस पॉइंट चार दो करोड़ की बोली जो है इसमें लगाई गई है, इकतालीस पॉइंट चार दो करोड़। वहीं तीसरी बोली पाकिस्तान की एक प्रॉपर्टी कंपनी की तरफ से लगाई गई है, जो कि 40 लाख डॉलर लगभग तैंतीस पॉइंट एक तीन करोड़ रुपए की बोली लगाई गई है। यानी अभी तक जो तीन बोली लगाई हैं उनमें पहली बोली यहूदियों की, दूसरी बोली भारतीय प्रॉपर्टी कंपनी और तीसरी बोली पाकिस्तानी प्रॉपर्टी कंपनी की है। रियल्टी बाजार में पाकिस्तानी अमेरिकन ने कहा है कि जो ज़्यादा ज़्यादा कीमत लगाएगा उसके हाथों पाकिस्तानी प्रॉपर्टी को बेच दिया जाना चाहिए। पाकिस्तानी खरीदार के हवाले से कहा गया है कि पाकिस्तानी अमेरिकन का मानना है कि पाकिस्तानी प्रॉपर्टी को यहूदियों के हाथों बेचा जाना चाहिए जो वहां पर पूजा स्थल बनाना चाहते हैं। इससे प्रभावशाली अमेरिकी समुदाय में पाकिस्तान को लेकर सद्भावना पैदा होगी। हालांकि ये सद्भावना की जो बातें इनके द्वारा की जा रही हैं वो सारी की सारी महज दिखावा हैं, क्योंकि यहूदियों के द्वारा जो सबसे ऊंची बोली लगाई गई है इसीलिए इनको ज़मीन देना ये चाहते हैं, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा इनके पास आए। ये सद्भावना वगैरह की बात है तो ये सब बाल जो हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और इस प्रकार की बातें हैं। First lesson in Pakistan school, Hindu are Kafir, Jews enemies of Islam. Pakistan के अंदर जो पहला लेसन पढ़ाया जाता है बच्चों को, ये खबर है the times of India की, जो कि सोलह अक्टूबर 2020 को प्रकाशित हुई थी कि हिंदुओं को तो काफिर कहा जाता है और ज्यूज जो होते हैं, यहूदी जो होते हैं, उनको जो है इस्लाम का दुश्मन बताया जाता है। ऐसी स्थिति में जो सबसे बड़ी बोलियाँ लगाई गई हैं, सबसे बड़ी बोली लगाई गई है एक यहूदी के द्वारा, और जो काफिर जिनको कहा जाता है पाकिस्तान के अंदर हिंदुओं को, उनके द्वारा भारतीयों को उनके द्वारा लगाई गई है दूसरे नंबर की बोली। तो ऐसी स्थिति में पाकिस्तान का मजाक पूरी दुनिया के अंदर बन रहा है। और बात करते हैं कि जो इजराइल है, इजराइल और फ़लस्तीन, फ़लस्तीन और इजराइल का जो विवाद है, कन्फ्लिक्ट है, वो दुनिया से छुपा हुआ नहीं है, लगातार चलता रहता है। ऐसी स्थिति में जो पाकिस्तान है वो सपोर्ट करता है किसका, इजराइल का सपोर्ट ना करके पाकिस्तान के द्वारा सपोर्ट किया जाता है पैलेस्टीन यानी कि फ़लस्तीनियों का। फ़लस्तीनियों का सपोर्ट पाकिस्तान के द्वारा लगातार किया जाता है। हाँ, फ़लस्तीनी लोग इजराइल के अंदर लगातार बॉम्बिंग, बमबार्डिंग करते हुए पाए जाते हैं और ऐसी स्थिति में जो यहूदी लोग हैं वो फ़लस्तीन के खिलाफ हैं पूरी तरह से, और पाकिस्तान फ़लस्तीनियों का सपोर्ट करता है। तो जब ज़मीन खरीदी जा रही है इजराइल के लोगों के द्वारा, तो पाकिस्तान की स्थिति क्या है इस पूरी दुनिया के अंदर, आप इस बात को बखूबी समझ सकते हैं। यहाँ तक कि अगर बात की जाए पाकिस्तानी पासपोर्ट की, तो पाकिस्तान जो है उसके पासपोर्ट, यदि पाकिस्तान के नागरिक पर पास, पाकिस्तान का पासपोर्ट होता है तो this passport is valid for all countries of the world except Israel. इसके ऊपर जो पाकिस्तान का पासपोर्ट है, इसके ऊपर साफ लिखा हुआ है कि ये जो पाकिस्तान का पासपोर्ट है पूरी दुनिया की सारे देशों के अंदर ये अलाउड है, सारे देशों की यात्रा आप कर सकते हैं सिर्फ इजराइल को छोड़कर, क्योंकि पाकिस्तान के द्वारा इजराइल को कोई देश माना ही नहीं जाता है। पाकिस्तान को इजराइल, इजराइल जो, इजराइल को जो है पाकिस्तान मान्यता नहीं देता है। इमारत क्यों बेच रहा है पाकिस्तान, इसकी अगर चर्चा करें तो पाकिस्तानी, पाकिस्तान दूतावास के अधिकारियों ने बताया है कि वॉशिंगटन में इस्लामाबाद की तीन राजनयिक संपत्तियों में से एक इमारत बेची जाएगी। यह इमारत 1950 के दशक से लेकर 2000 तक डिफेंस इकाई का महत्वपूर्ण केंद्र हुआ करती थी। पाकिस्तान सरकार ने इस इमारत को लेकर एक फाइनेंशियल एडवाइजर रैंक के अधिकारी को तैनात करने पर विचार किया है। दूतावास के अधिकारियों के मुताबिक वह इस बात को लेकर चर्चा कर रहे हैं कि आखिर कैसे, किस मूल्य और किस प्रक्रिया द्वारा इस इमारत को बेचा जाना चाहिए। हालाँकि अब जो है आगे की कार्रवाई इसमें हो चुकी है। ये इमारत जो है कब से पाकिस्तान के पास है, इसकी चर्चा की जाए तो 2000 के दशक की शुरुआत में पाकिस्तानी दूतावास नई बिल्डिंग में स्थानांतरित हो गया था। मतलब इस वाली बिल्डिंग को इन्होंने छोड़ दिया था 2000 में, लेकिन पाकिस्तान ने इसको रिनोवेट करा दिया था पूरी तरह से। पाकिस्तान ने इसका रख रखाव किया है और इस बिल्डिंग को रिनोवेट किया है पूरी तरह से। ये बिल्डिंग कहीं भी जर्जर अवस्था में नहीं लगती है, उसको जो है अब तक संरक्षित रखा हुआ है। हालाँकि आर स्ट्रीट की जो इमारत है ये वाली जिसको बेचने वाले हैं, इसको जीर्ण शीर्ण स्थिति में पाकिस्तान के द्वारा बताया गया है। आसपास के निवासियों ने इसकी सुरक्षा के लिए खतरा होने की शिकायत की है। इस इमारत को तत्कालीन पाक राजदूत सैयद अमजद अली ने उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ छप्पन के बीच में खरीदा था। तो उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ छप्पन के बीच ये इमारत जो है पाकिस्तान के पास रही। अब चर्चा करते हैं पाकिस्तान की स्थिति क्या है, फाइनेंशियल क्राइसिस पाकिस्तान के अंदर क्या है। तो एसबीपी यानी कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का जो फॉरेक्स रिजर्व है वो आठ साल के सबसे न्यूनतम स्तर पर पहुँच चुका है। फॉरेन रिजर्व पाकिस्तान के अंदर है नहीं। इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड जो है आईएमएफ बार बार इनको चेतावनी दे रहा है। पूरी तरह से ग्रे लिस्ट से ये अमेरिका की कृपा से वर्तमान में निकल कर आए हैं। अब चर्चा करते हैं इनके यहाँ जो बाढ़ आई थी फिलहाल में उसका, हालांकि इस बाढ़ के बाद ये पूरी दुनिया भर में घूम घूम के चंदा मांग चुके हैं, भीख पूरी दुनिया से ये मांग चुके हैं, लेकिन उस पैसे का क्या करते हैं ये किसी को आज तक नहीं पता। सिर्फ इनके देश के अंदर आतंकवाद फलता फूलता हुआ दिखाई देता है। W H O raises alarm on diseases in flood hit areas of Pakistan की पाकिस्तान के अंदर जो बाढ़ आई थी उसके अंदर जो बीमारियों फैलने का खतरा था, तमाम बीमारियां फैल सकती हैं, उसकी बात की गई थी डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। अब ऐसी स्थिति में जहां लोगों को इनके द्वारा इनकी लोगों की सैलरीज बढ़ाई जानी चाहिए थी, मेडिकल सुविधाओं को बढ़ाया जाना चाहता चाहिए था, लेकिन इनके यहाँ पर हो रहा है बिल्कुल उल्टा। अब क्या हो रहा है इसकी हम चर्चा करेंगे। Pakistan financial crisis, cost cutting measures continue amid government staff. इनके यहाँ जो कॉस्ट कटिंग के मेथड हैं कि खर्चा जो हमें कम करना है, उसकी एवज में इन्होंने क्या किया है कि जो सरकारी लोग हैं, सरकारी अधिकारी काम करते हैं, उनकी सैलरी में कटौती करनी इन्होंने शुरू कर दी है और उस कटौती के अंदर जो मेडिकल स्टाफ है उसकी कटौती, उसकी सैलरी की कटौती भी की जा रही है। एक तरफ इनके यहाँ पूरी तरह से बीमारियां फैलने का लगातार खतरा बना हुआ है और दूसरी तरफ ये डॉक्टरों की ही तनख्वाह को काट रहे हैं। ऐसी स्थिति में हो सकता है आने वाले समय में पाकिस्तान के अंदर स्ट्राइक्स वगैरह देखने को मिले। Pakistan is reeling from a severe economic crisis. Pakistan जो है बहुत सीवियर इकोनॉमिक क्राइसिस यानी बहुत ही बुरे हालात हैं इसकी इकोनॉमी के, उससे गुजर रहा है ये। And therefore the government has decided to take cost cutting measures की सरकार ने जो है कॉस्ट कटिंग मेजर्स को लेने का फैसला किया है। The Pakistani government has put a cap on free fuel कि जो अधिकारियों को, जो पाकिस्तान के अंदर अधिकारी घूमते हैं उनके लिए जो फ्री में फ्यूल दिया जाता है, गाड़ी में चलने के लिए जो डीजल आदि दिया जाता है, उसके ऊपर भी ये कटिंग लगा रहे हैं, मतलब उसमें भी ये कटौती कर रहे हैं। रिस्ट्रिक्शन ऑन ट्रैवल अलाउंसेज, जो अधिकारियों के और लोगों के ट्रैवल यात्रा के लिए भत्ते जो होते थे उनके, उनमें कटौती की जा रही है। And medical allowance among others, और जो मेडिकल अलाउंस वगैरह मिलते हैं अधिकारियों को और किसी भी व्यक्ति को, उनके अंदर इनके द्वारा कटौती की जा रही है। Citing a notification by Pakistani cabinet secretariat, the agency said all government vehicles used by officers के जितने भी सरकारी व्हीकल्स यानी कि सरकारी गाड़ियां वगैरह इस्तेमाल की जाती हैं ऑफिसर्स के द्वारा, will not be given more than 120 litres of fuel per month की एक महीने में 120 लीटर से ज़्यादा डीजल इनको प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा। अब ऐसी स्थिति में आप सोच सकते हैं 120 लीटर डीजल पर मंथ किसी भी गाड़ी के लिए, तो एक गाड़ी को पर डे जो है चार लीटर के करीब डीजल मिल पाएगा यदि तीस दिन हम मानते हैं महीने के। तो चार लीटर डीजल में कितनी एक गाड़ी चल सकती है? यदि एक अधिकारी रैंक की व्यक्ति की गाड़ी यदि देखी जाए तो वो गाड़ी का एवरेज लगभग आठ से दस किलोमीटर पर लीटर ही होता है। तो ऐसी स्थिति में आठ पैंतीस चालीस किलोमीटर तक इनके अधिकारी यात्रा कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में क्या काम करेगी इनकी सरकार, किस प्रकार से, हालांकि काम धाम कुछ किए जाते हुए ना किए जाते हुए इनके यहाँ पर अधिकारियों द्वारा, ये भी एक शोध का विषय है। Besides the Pakistani government has abolished all allowances of more than 25% of salaries of government employees immediately. कि जो 25% तो इन्होंने सैलरी के जो अलाउंस दिए जाते थे उनको काट ही दिया है। The Shehbaz Sharif government has also suspended medical bills payment between grade 11 to 21 staff until the country's financial woes सबसे, मतलब जब तक इनके यहाँ आर्थिक हालात नहीं सुधरते हैं तब तक जो बिल्स वगैरह होते हैं मेडिकल के उनको भी सस्पेंड कर दिया गया है कि तब तक कोई भी बिल पास नहीं किया जाएगा। The cabinet secretaries has also directed that the salaries of employees from grade 11 to grade 21 should not be increase until financial hitches be are reduced. मतलब जब तब इनकी सैलरी के अंदर जो इंक्रीमेंट वगैरह देखने को मिलता है हर छः महीने में, हर साल के अंदर जो एम्प्लॉयज़ की सैलरी में इंक्रीमेंट देखने को मिलता है, जैसे कि अब न्यू ईयर आ रहा है तो ऐसी स्थिति में एम्प्लॉयज़ को इंक्रीमेंट दिया जाता है सरकार की तरफ से कुछ ना कुछ, वो इन्होंने नील कर दिया है कि ऐसा कोई भी इंक्रीमेंट लोगों की सैलरी आदि में ना दिया जाए। अब चर्चा करते हैं, हमने जो आपके साथ एक खबर साझा की थी कि पाकिस्तान के अंदर जो बॉम्ब ब्लास्ट होने वाले हैं उस स्थिति में अमेरिका के और यूके के द्वारा अलर्ट जारी कर दिए गए हैं कि इनके यहाँ जो होटल मैरियट है वहाँ पर आतंकवादी हमले हो सकते हैं टीटीपी यानी कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के द्वारा। तो उसका क्या चल रहा है, आफ्टर यूएस अमेरिका के बाद ऑस्ट्रेलिया एंड यूके, इन तीनों देशों के बाद सऊदी अरेबिया ने भी अपने यहाँ पर वार्निंग जारी कर दी है कि ये सिटी कि इन देशों के जो सिटीजन्स हैं वो भी बाहर निकल कर ना जाएँ, कुछ स्थितियों में ना निकल कर जाएँ। हमारे जो सिद्धांत सिब्बल हैं इनके द्वारा ट्वीट करके जानकारी दी गई कि Australian officials in Islamabad have been advised to increase vigilance and limit travel within Islamabad, कि ऑस्ट्रेलिया ने भी अपने अधिकारियों को कहा है कि इस्लामाबाद के अंदर यात्रा से बचें या फिर जो होटल है वहां पर ना जाएं। इस प्रकार की बातें सामने आई हैं। After the US, UK, Australia, Saudi Arabia issues an alert के सबसे पहले यूएस ने जारी किया अलर्ट, उसके बाद यूके ने जारी किया, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने और अब सऊदी अरबिया ने भी अलर्ट जारी कर दिया है। इस प्रकार की खबरें निकल कर आ रही हैं। पाकिस्तान की जो स्थिति है उसके बीच में कहीं ना कहीं ये शहबाज शरीफ घिरे हुए नजर आ रहे हैं। तमाम बातों के बीच में एक बात और निकल कर आई कि यहाँ के इनके जो प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है शहबाज शरीफ, ये जो है अपनी एक स्पीच दे रहे थे, उस बीच में इनका इनके जो ऑडियंस थी उन उसने बीच में ही इंटरप्ट कर दिया और ज़ोर ज़ोर से वो खाने के लिए चिल्लाने लगा। तो इसके बीच में इनकी जो बात इंपॉर्टेंट जो बात करते हैं प्रधानमंत्री, हालांकि किसी भी देश के प्रधानमंत्री की बात इतनी महत्वपूर्ण होती है कि कोई भी व्यक्ति बीच में उनके टोकना पसंद नहीं करता है और ना ही वो, क्योंकि इन लोगों की बातें सुनी जाती हैं। हमारे भारत के अंदर अगर आप देखें, मोदी जी यदि कहीं भाषण देते हैं तो सभी लोग चुपचाप उस भाषण को सुनते हैं। इनके यहाँ पर उल्टी ही कहानी चलती है, उल्टी गंगा इनके यहाँ बही जाती है कि ये जो है एक सीरियस मुद्दे के ऊपर वार्तालाप कर रहे थे और इनकी जो ऑडियंस के बीच में से एक व्यक्ति उठा और उसके बाद इन्होंने शहबाज शरीफ ने खुद इनसे बोला है कि रुक जाइए आप, आपको खाना जो है जल्दी सर्व किया जाएगा। तो प्रधानमंत्री की बातों से ज़्यादा जरूरी यहाँ पर लोगों को खाना जो है वो लगा। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है।
मतलब 26 दिसंबर को पीएम शहबाज शरीफ जो थे विकास परियोजनाओं को लेकर बात कर रहे थे। मतलब किसी भी जगह की विकास परियोजनाओं को लेकर तमाम वादे जो किए जाते हैं और जो विकास की परियोजनाएँ किसी क्षेत्र के अंदर लागू की जाती हैं, उनकी बातें चल रही थी, महत्वपूर्ण बातें चल रही थी। इस दौरान भीड़ में एक शख्स खड़ा होकर चिल्लाने लगा, जिसके बाद पीएम शहबाज को अपनी बातचीत बीच में ही रोकनी पड़ी। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो के मुताबिक पीएम शहबाज शरीफ खैबर पख्तूनख्वा के लिए विकास परियोजनाओं के बारे में बात कर रहे थे। बताया जा रहा है कि ये वीडियो सबसे पहले पाकिस्तान के एक Urdu news channel P PTV news को इनका न्यूज़ चैनल है, उसकी ओर से जारी किया गया था। इसके बाद से अन्य न्यूज़ आउटलेट्स ने इनको उठाया और ये न्यूज़ वीडियो जो है पूरी तरह से वायरल हो गया। वायरल वीडियो में साफ तौर पर देखा और सुना जा सकता है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ खैबर पख्तूनख्वा में सड़क, पनबिजली और बिजली के बुनियादी ढांचे में सुधार समेत कई विकास परियोजनाओं के संबंध में बात कर रहे थे। इसी दौरान भीड़ में से एक शख्स खड़ा हुआ और चिल्लाने लगा। पाकिस्तान के पीएम भाषण को बीच में रोकते हुए उस शख्स के कहा कि कृपया बैठ जाइए, खाना जल्दी ही मिल जाइए, फिक्र ना करें। तो बेटा आपकी क्या महत्व मतलब वैल्यू है अपने ही देश में, खाने से भी कम आपकी वैल्यू है, ये आप समझ जाइए। अब उम्मीद है साथियों आज का ये सेशन जो था पाकिस्तान के बारे में आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।